इंग्लिन की और राउंडर बेंट स्टोक्स आईपिल 2020 से बाहर हो चुके हैं। अंगली में फ्रैक्चर के चलते उन्हें राजस्थान रॉयल्स का साथ बीच में छोड़ना पड़ा। पंजाब किंग्स के खिलाफ उन्हें उगली में चोट लगी थी जिसके बाद अब वो 2021 आईपिल से बाहर हो चुके हैं। उन्होंने आईपिल 2021 में चिलने की पिच को लेकर अब नाराज़गी जाहर की है। बेंस्टोक्स ने चिपॉक की पिच को कचरा बता दिया है। विकेट खराब होने के कारण 130-40 के स्कोर बन रहे हैं जबकि 160-70 का स्कोर जरूरी है। चिन्नई ने 23 अपरेल तक 9 आईपिल मैचों की मिजबाने की। इस दोरान केवल दो आउसर पर पहले बल्ले बाजी करने वाले टीम 170 से अधिक का स्कोर बना पाई। आरसीवी ने कोलकाता के खिलाफ 204 जबकि नाइट राइडर्स ने हैदराबाद के खिलाफ 187 दिम्राय थे। इसके अलावा जितने भी मैच वहां पर हुए हैं उसमें स्कोर काफी कम रहा है। आईपियल 2021 में चिन्ने की मैदान में 150 से 152 तक के स्कोर भी डिफेंड हुए है। साथ ही 136 और 120 रन के लक्ष को भी हासिल करने में काफी दिक्कते हुई है। इसके उलग मुंबई में बड़े स्कोर देखने को मिले हैं। यहां आठ में से दो मैचों में 200 से ज्यादे की स्कोर बने हैं। इसमें से एक बार 200 प्लस स्कोर सफलता पुर्वक हासिल भी किया गया है। दूसरी बार पीछा करने वाली टीम भी लक्ष के करीब पहुँच गई। बागी मैचों में दो मैच को छुड़ दे तो बागी सभी मैच बैटिंग करने वाले टीम 130 रन से उपर रन बनाने में काम्याव रही है। बहराल बें स्टोक्स के चिन्ले के पिछ पर किये गए इस कॉमेंट पर आपकी क्या राया है हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताए। साथी देश और दुनिया से जुड़ित तमाम बड़ी खबरों या प्डेट्स के लिए सब्सक्राइब करना विल्कुल लगुले हमारा डिजिटल प्लैटफॉर्म टीवी नाइन भारत वर्ष। हमने की गलती फिरेट बार कोरोना ने किया दोबार अप रहा। मास्क दो गजदूरी, करें अपनी सुरक्षा पूरी, कोरोना टीका हम सब को लगाना है। मिलकर साथ समस्दारी से कोरोना को हराना है। आपकी सेहत, आपकी बात, देखिए कैसे रहें फिट मेरे साथ। खान पान, स्ट्रेस, डिप्रेशन पर अब जरूरी है बात। अपकी बात।